पिछली वीडियो में हमने देखा कि जो लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन थे या डाउट थे FROZEN FOODS को लेके as compare to fresh foods, अगर हम उन्हें कंपेयर करें तो क्या डिफरेंसेस आते हैं। लेकिन कुछ और डाउट्स भी आते हैं जब हम FROZEN FOODS की बात करते हैं। और इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपकी जो पाँच मेजर MYTHS हैं FROZEN FOODS को लेकर वो क्लियर करूँगा। सबसे पहला जो मिथ है वो यही है कि जो FROZEN FOODS होते हैं उनमें फ्रेश फूड्स के कंपैरिजन में न्यूट्रिशन कम होता है। ये चीज़ हमने पिछले वीडियो में भी बहुत क्लियरली, अ, जो है वो देखी थी कि जो FROZEN FOODS होते हैं वो अपने फ्रेश काउंटर पार्ट से इनफैक्ट बेटर होते हैं जब हम न्यूट्रिएंट प्रिजर्वेशन की बात करते हैं, क्योंकि फ्रेश वो ही माने जाते हैं रियल फ्रेश जो बिल्कुल हार्वेस्ट के बाद आपके पास आते हैं, यानी फार्म से बिल्कुल फ्रेश निकले हुए। ओवर टाइम वो डेज तक डिफरेंट टेम्परेचर में ट्रैवल होते हुए जब तक वो सब्जी वाले के पास या दुकान वाले के पास पहुँचते हैं तब तक उनका काफ़ी हद तक न्यूट्रिशन लॉस हो चुका होता है और ओवर टाइम वो न्यूट्रिशन लॉस बहुत तेजी से होता है। लेकिन अगर फूड्स को रिसर्च में बहुत क्लियरली देखा गया, अगर फूड्स को हार्वेस्ट के टाइम पे ही फ्रीज कर दिया जाए तो उनमें जो न्यूट्रिशन लॉस है वो बिल्कुल जीरो हो जाता है, बहुत मिनिमल हो जाता है। और वो आपके सो कॉल्ड जो आपका जो मार्केट से खरीदते हैं जो एक्चुअली में फ्रेश नहीं होते, जिन्हें आप फ्रेश कहते हैं, उनसे उन कंपैरिजन में जो, जो आपके FROZEN FOODS हैं उनमें न्यूट्रिशन ज़्यादा प्रिजर्व होता है। एक और मिथ आती है कि अगर आप खाने को फ्रीज कर दें, फूड को फ्रीज कर दें तो जितने भी बैक्टीरिया है वो मर जाएँगे। ऐसा नहीं होता। काफ़ी हद तक बैक्टीरिया जो है वो फ्रीजिंग टेम्परेचर पे मर जाते हैं, लेकिन काफ़ी बैक्टीरिया को फ्रीजिंग टेम्परेचर से कोई फर्क नहीं पड़ता है। जब आप किसी खाने को फ्रीज करते हैं, जीरो डिग्री फ़ारेनहाइट पर उसे फ्रीज करते हैं, तो मैक्सिमम जो उसके अंदर मोल्ड्स, बैक्टीरिया, फंगाई वगैरह जो होते हैं वो एक डॉर्मेंट स्टेट में यानी एक स्लीपिंग स्टेट में चले जाते हैं। वो मरते नहीं हैं, लेकिन वो उसी में सर्वाइव करते हैं। और जब उनको फिर निकाल के दोबारा हीट किया जाता है खाने के लिए तो ये जो बैक्टीरिया वगैरह है ये फिर एक्टिवेट हो जाते हैं। इसीलिए जो एक्चुअल प्रोसेस है जिससे बैक्टीरिया वगैरह डिस्ट्रॉय होता है वो फ्रीजिंग नहीं है, वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है हीटिंग। इसलिए FROZEN FOODS को आप दोबारा निकाल के उसे डिफ्रॉस्ट करते हैं, उसको दोबारा हीट करते हैं, यू नो कुक करते हैं, तो जो बैक्टीरिया है वो डिस्ट्रॉय होता है। थर्ड जो मिथ है लेकिन एक बहुत कॉमन अंडरस्टैंडिंग है, जो एक कंफ्यूजन भी है, वो ये है कि जो FROZEN FOODS होते हैं स्पेशली इंडिया में उन्हें प्रोसेस फूड्स बोला जाता है। इसका आंसर येस भी है और नो भी। FROZEN FOODS जो है वो प्रोसेस फूड्स तभी होंगे जब आप प्रोसेस फूड्स को ही फ्रीज कर रहे हैं। इसका मतलब है मार्केट में आप देखेंगे आपको फ्रोजन पिज्जाज मिलते हैं, फ्रोजन फ्रेंच फ्राइज मिलते हैं, फ्रोजन कुछ प्रोसेस मीट्स मिलते हैं। तो जब इन जो फूड्स ऑलरेडी प्रोसेस्ड हैं उनको आप फ्रीज कर रहे हैं तो ऑफकोर्स सी बात है कि वो हीट करने के बाद भी कोई हेल्दी तो हो नहीं जाएँगे, रहेंगे तो प्रोसेस फूड्स ही। तो वो प्रोसेस फूड्स हैं, लेकिन सिर्फ प्रोसेस फूड्स को ही फ्रीज नहीं करा जाता है, फ्रेश फूड्स को भी। फॉर एग्जांपल मार्केट में आपको बहुत सारी वेजिटेबल्स और फ्रूट्स मिलते हैं जो फ्रीज करे जाते हैं, तो ये जो होते हैं ये फ्रेश ही रहते हैं स्पेशली आफ्टर फ्रीजिंग। और आपने देखा ही है पिछले वीडियो में भी और अभी भी मैंने आपको बताया कि freezing is the best technique जिससे न्यूट्रिशन को प्रिजर्व करा जा सके। उसके अलावा जितने भी प्रोडक्ट्स फ्रोजन आपको फॉर्म में मिल रहे हैं उनके इंग्रीडियंट्स आपको पढ़ने बहुत जरूरी हैं।
अ, जितने ज़्यादा कम से कम उसमें प्रिजर्वेटिव और एडिटिव्स होंगे उतना वो बेटर होगा। और ये तो वैसे भी फ्रेश जो या फिर जो नॉर्मल खाने हैं उसमें भी आपको ये चीज़ें चेक करनी चाहिए। एक और कॉमन बिलीफ आता है कि जो FROZEN FOODS होते हैं उनमें सोडियम कंटेंट बहुत हाई होता है। अगेन ये इसका कुछ चीज़ें ट्रू भी हैं लेकिन मैक्सिमम केसेस में ये फॉल्स है, क्योंकि घूम घुमा के हम फिर वही, अ, चीज़ देख रहे हैं कि जो हम प्रोसेस फूड्स देख रहे हैं हम उनके इंग्रेडिएंट्स पढ़ते हैं, उनमें देखते हैं कि सोडियम कंटेंट हाई है। जो फ्रेश वेजिटेबल्स और फ्रूट्स वगैरह कंज्यूम जो है जो फ्रीज हो रहे हैं उनमें सोडियम कंटेंट हाई नहीं होता है और सॉल्ट कईयों में तो हार्डली यूज़ किया जाता है। तो अगर आप फूड जो FROZEN FOODS खरीद रहे हैं उसका अगर पीछे वैसे चेक करना चाहते हैं तो कोशिश करिए कि जो भी फूड्स आप लें उसमें सोडियम कंटेंट 300 से 500 मिलीग्राम से कम हो, लेकिन वो भी तब है जब आप फ्रोजन प्रोसेस फूड्स खरीद रहे हैं। और वो जो फैक्ट है वो आपका नॉर्मल केस में भी रहेगा, चाहे वो फ्रोजन है या नहीं है, जब आप प्रोसेस फूड्स खरीद रहे हैं। तो सोडियम कंटेंट हाई होने से फ्रीजिंग का कोई लिंक नहीं। अब एक बहुत कॉमन डाउट आता है जिसमें मिथ नहीं बोलूंगा, एक डाउट है, वो ये है कि हम खाने को कब तक फ्रीज कर सकते हैं। इससे पहले कि मैं इसका आंसर आपको दूं, आपको बताना चाहूंगा इसके ऊपर जो ब्लॉग या आर्टिकल है जिसमें सारे एविडेंसेस और रिसर्च स्टडीज प्लस काफी रेफरेंसेस वाली चीजें हैं, वो सारी मैंने आपके लिए दी हुई हैं। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, ब्लॉग का लिंक वहां पर है, उसे क्लिक करिए और आप मेरी वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे जहां पे ये ब्लॉग है, जहां पे चीज़ों को आप रेफर भी कर सकते हैं, जो भी रिसर्च स्टडीज़ हैं, जो भी एविडेंसेस हैं। तो क्वेश्चन ये आता है कि भाई हम खाने को कब तक फ्रीज कर सकते हैं, क्योंकि इवेंचुअली कोई भी फूड हो उसे आप फ्रीज भी कर लें, लेकिन ओवर द टाइम उसका जो, अ, जो न्यूट्रिशन है वो धीरे-धीरे लूज होना शुरू हो जाता है। हर एक फूड का डिफरेंट डिफरेंट एक फ्रीजिंग टाइम होता है जो निकाला गया है, और खाने को एक महीने से लेकर अप टू एक साल तक फ्रीज किया जा सकता है और कई केसेस में ऊपर नीचे भी होता है। इसके लिए मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि जो मेरी वेबसाइट पे जो आर्टिकल है उसमें मैंने यूएस एफडीए का एक पूरा चार्ट है वो दिया हुआ है, आप उसे पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा कि उन्होंने मल्टीपल फूड्स लाइन अप करे हैं कि कौन सा फूड जो है वो कितना टाइम तक फ्रीज जो है वो रह सकता है, फ्रोजन रह सकता है। मैक्सिमम केसेस में जो कंपनीज होती है उन्होंने भी पीछे एक्सपायरी डेट वगैरह दी होती है, लेकिन फॉर एग्जाम्पल मीट्स वगैरह होते हैं बहुत समय तक बहुत फ्रेशली फ्रोजन रह सकते हैं। तो आप अगर यूएस एफडीए के चार्ट को मेरी वेबसाइट पे मेरे आर्टिकल में रेफर करेंगे आपको सारी इन्फॉर्मेशन उसमें मिल जाए। तो I hope ये जो पांच मेजर क्वेश्चंस या MYTHS थी FROZEN FOODS को लेके ये आपकी क्लियर हो गई। और ऐसे बहुत सारे अमेजिंग वीडियोस के लिए देखते रहिए WeAreStupid।